So hello friends, welcome back to in this video. So देखो फ्रेंड्स, जैसा कि मैंने एक वीडियो बनाया था जिसमें मैंने बताया था कि पीजी जो है Allahabad university entrance exam के पोस्ट ग्रेजुएट डिपार्टमेंट में अगर आपको एडमिशन लेना है तो आप लोगों का जो मतलब एग्ज़ाम डेट है, यानी कि एग्ज़ाम कब होगा उसके बारे में मैंने बताया था। एक और डाउट था काफ़ी स्टूडेंट का कि क्या अभी भी एप्लीकेशन फॉर्म फिल कर सकते हैं, उसके बारे में भी मैंने बताया था कि अभी आप फिल नहीं कर सकते हो, लेकिन कुछ स्टूडेंट के डाउट थे तो आज मैं लाइव दिखाने वाला हूँ कि क्या आप सच में फिल कर सकते हो या फिर नहीं कर सकते हो। एंड साथ ही साथ मैं ये भी बताने वाला हूँ कि आप लोगों का जो एग्ज़ाम है यानी कि एंट्रेंस एग्ज़ाम है वो ऑनलाइन होने वाला है या फिर ऑफलाइन होने वाला है, क्योंकि ये भी बहुत स्टूडेंट को डाउट होता है कि यार मुझे कैसे पता चलेगा कि मेरा जो एग्ज़ाम है वो ऑनलाइन है या फिर ऑफलाइन है। तो ये मैं आपको वीडियो एंड होते होते बता दूंगा कि आप लोगों का जो एग्ज़ाम होगा वो ऑनलाइन होने वाला है या फिर ऑफलाइन होने वाला है, किन स्टूडेंट का एग्ज़ाम ऑनलाइन होगा या फिर ऑफलाइन होगा, इन सब के बारे में हम आपको बताने वाले हैं। तो अगर आप चैनल पर पहली बार आए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके रख लीजिए एंड नीचे टेलीग्राम का लिंक है उसको भी ज्वाइन कर लीजिए ताकि आपको अपडेट मिल जाए। चलिए फ्रेंड्स स्टार्ट कर देते हैं आज के इस वीडियो को। तो सबसे पहले यहाँ पर देख पा रहे होंगे कि जो आप लोगों का, का एप्लीकेशन बिगेन हुआ था वो इलेवेंथ ऑफ तो जून को स्टार्ट हो गया था एंड इसका जो लास्ट डेट निश्चित किया गया था वो किया गया था एक जुलाई को, लेकिन फिर इसको इंक्रीज करके पाँच जुलाई किया गया, फिर आठ जुलाई कर दिया गया, ठीक है। एंड अभी आठ जुलाई जो था वो एंड हो गया था एंड आप लोगों का जो एग्ज़ाम डेट है वो जुलाई लास्ट वीक यहाँ पर दिखा रहा है। एंड जो Allahabad university का नोट है, मतलब जो वो प्रेस रिलीज करते हैं उनमें भी उन्हें उन्होंने बताया था कि जो आप लोगों का एग्ज़ाम होगा वो जुलाई लास्ट वीक में होगा। हालांकि जो कुछ भी अपडेट होगा वो मैं आपको बता दूंगा। अब फाइनली मैं यहाँ पर कुछ चीज़ दिखाना चाहता हूँ आप लोगों को कि देखो, सबसे पहले तो जैसे आप यहाँ पर जाओगे, ये जो है फ्रेंड्स Allahabad university का जो एडमिशन जैसे होता है ना, तो ये एक नई अपनी साइट लॉन्च कर देते हैं, A U P R A V E यानी कि ए यू प्रवेश दो हज़ार बाईस डॉट इन। ये दो हज़ार इक्कीस अगर रहेगा तो दो हज़ार इक्कीस, अगर दो हज़ार तेईस होगा तो यहाँ पर दो हज़ार तेईस कर देंगे, अभी तो दो हज़ार बाईस ही है, ठीक है। तो जैसे ही आप यहाँ से सिलेक्ट करते हो डिपार्टमेंट, जैसे एल एल बी ऑनर आपने सिलेक्ट किया एंड प्रोसेस पर जैसे ही आप क्लिक करते हो तो इस तरीके का कुछ आपको इंटरफेस दिखाई देता है, ठीक है। इस तरीके का इंटरफेस दिखाई देता है। ये ऑफिशियल वेबसाइट है Allahabad university की। तो यहाँ पर क्या दिखा रहा है कि registration start date eleventh of June 2022 and registration close date eighth July 2022। ये भैया तेईस बज के उनसठ यानी कि रात को आप लोगों का क्लोज हो गया था बारह बजे के एक सेकंड पहले, ठीक है। तो अब I hope आप सभी को क्लियर हो गया होगा कि आप लोग अब एप्लीकेशन फॉर्म फिल नहीं कर सकते हो फॉर पीजी। अब, अब मैं यहाँ पर बता देता हूँ कि आप लोगों का जो एग्ज़ाम है वो ऑनलाइन होगा या फिर ऑफलाइन। देखो आप लोगों का जो एग्ज़ाम होने वाला है वो ऑनलाइन भी होगा एंड ऑफलाइन भी होगा। मतलब कुछ स्टूडेंट का जो एग्ज़ाम होगा वो ऑनलाइन होगा एंड कुछ स्टूडेंट का जो एग्ज़ाम होगा वो ऑफलाइन होगा। अब नीचे आपको कमेंट बॉक्स में ये बताना है कि क्या आप ये जानना चाहते हो कि कौन से मतलब किस जगह के स्टूडेंट, जैसे क्या Allahabad university का जो मतलब Allahabad university के कितने क्षेत्र तक स्टूडेंट का जो पेपर है वो ऑनलाइन होगा या फिर ऑफलाइन होगा, इन सब के बारे में अगर आप जानकारी चाहते हो तो प्लीज़ डिस्क्रिप्शन बॉक्स में बताइए, तो मैं डेफिनेटली आपको बता दूंगा कि कौन-कौन से जगह के जो पेपर हैं वो ऑनलाइन होंगे एंड किस-किस जगह के पेपर ऑफलाइन होंगे। तो I hope आपको ये इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी होगी, तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। चलिए फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद।